बंदे अब आपके बीच इस धर्ती की बेटी भारत की बेटी और जमुई की विधायक सूसरी सिरेशी सिंग जी हमारे यशश्वी परधान मंत्री आधर्णिय श्री मोदी जी को अंग वस्र देकर शम्मानित कर रही है साथियों मैं आधर्णिय चिराग पासवान जी जमुई के सांसद जमुई के बेटे लोजपा राम विरास के राष्ट्रिय द्यक्ष चिराग पासवान जी को आमंत्रित करती हूं कि वो मंज पराकर जन सवा को संबोदित करे चिराग जी को जैश्री राम साथियों इस समानित मंज पर मौझूद हमारे देश के गौरव हम सब के अभिमान हम सब के स्वाविमान देश के यशश्वी प्रधान मंत्री आदनिय नरेंद्र मोधी जी मौझूद इस समानित मंज पर बिहार राज्य के हमारे लोग प्रिय मुख्य मंत्री आदनिय नितीश कुमार जी मौझूद इस समानित मंज पर बिहार राज्य के उप मुख्य मंत्री भारतिय जन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष् सम्राट चौदरी जी मौझूद बिहार राज्य के उप मुख्य मंत्री श्री विजय सिना जी मौझूद इस समानित मंज पर राष्टिय लोग मोट्चा के राष्टिय अध्यक्ष आदनियो पेंद्र कुश्वा जी मौझूद इस समानित मंज पर माननिय मंत्री श्री जमुई की लोगप्रिय विधायक और इस मजदिसमंच की संचालन करता मेरी बैन आदनिये श्रेशी सिंग जी मौजुद इस सम्मानित मजबर लोग जन्शक्ती पार्टी भारतिय जंता पार्टी जंता अदल उनाइटेड राष्टिय लोग मोचा हम पार्टी के तमाम सम्मानित जिला ध्यक्ष मौजूद यहां पर हमारे गड़बंदन के अलग-अलग प्रखंडों से आएवे तमाम प्रखंड के पदादिकारी साधी आदनिये बुजर्गों माताओं बेनों मेरे तमाम नौजवान युवा साधियों आप सब को चराग पासवान का शुरुवात करते हैं तो वो शुरुवात हमारे प्रधान मंत्री जी हमारी जमुई की धर्ती से करते हैं एक बार जोरदार ताली से प्रधान मंत्री जी का स्वागत आज एक तरफ जहां यहां सब के लिए गर्व की भी बात है मेरे लिए विक्तिकत तौर पर एक भावुक शन है एक भावुक लमा है पिशली बार जब प्रधान मंत्री जी यहां पर आये थे उस वक्त मेरे पिता अधनिय रामविलास पासवान जी भी मौजूद थे उस वक्त वो भी मेरे प्रधान मंत्री जी के साथ कंदे से कंदा मिलाकर हर संभव प्रयास कर रहे थे कि जनता का जादा से जादा प्यार समेट कर प्रधान मंत्री जी के लिए वो समर्पित करें आज जब मेरे पिता यहां पर मौजूद नहीं है मैं फिर भी मेरे प्रधान मंत्री जी को विश्वास दिलाता हूँ कि बिहार की चालिस की चालिस सीट बिहार की जनता समर्पित है प्रधान मंत्री जी को समर्पंड करने के लिए चालिस की चालिस सीटे हम लोग बिहार से जीतने जा रहे हैं और ये जरूरी भी है साथियों आज अब हम लोग चुनाओं की पूर संद्या पर यहां पर मौजूद है जरूरी है राष्ट हित में मेरे प्रधान मंत्री जी का तीसरी बार देश का प्रधान मंत्री बनना जरूरी है देश के लिए हमारे प्रदानमंत्री जी का तीसरी बार प्रदानमंत्री के तौर पर शबद लेना एक मात्र यही प्रदानमंत्री है जिन में वो शम्ता है जिन में वो सामर्थ है जो दुन्या तो क्या देश के हर एक देश को हमारे सامने नतमस्त करते हैं हमारे सामने अभिवान, सौभिमान, कौरव से देखने के लिए मजबूर करते हैं आज दुनिया में देश की लोग प्रेता बड़ी है, भारत का नाम बड़ा है इसका श्रेफ सिर्फ वो सिर्फ हमारे प्रधान मंत्री जी को जाता है आज हमारे देश के आर्थिक हालात सक्षम हुए हैं समर्थ हुए हैं ये श्रेफ हमारे प्रधान मंत्री जी को जाता है आज से पहले हमें से कोई नहीं जाता था कि भारत कौन सी शृणी पे है अर्थ विवस्ता को लेकर पर आज दुनिया की पाँचवे सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता किसी ने बनाया है तो वो हमारे प्रदान मंत्री आधनिय नरेंद्र मोदी जी ने बनाया है आने वाले तीन ताने वाले पास सालों में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्ता हमारा भारत बनने जा रहा है तो ये देन भी हमारे प्रदान मंतरी आदनिय नरेंद्र मोधी जी की है साथियों लोग बोलते हैं अर्थ विवस्ता बढ़ती है तो अर्थ सास्त्री इस बात को समझे जब की हकीकत है जब एक देश की अर्थ विवस्ता बढ़ती है तो राज्य का राजस्व बढ़ता है जब राज्य का राजस वो बढ़ता है तो आपके छेतर का अर्थिक विकास होता है और जब आपके छेतर का अर्थिक विकास होता है तो एक गरीब परिवार की प्रतीविक्ति आए बढ़ती है हर गरी परिवार के हातों में जादा कमाई आती है ये मजबूती देने का काम हमारे प्रधान मंत्री जी ने किया हमारे प्रधान मंत्री जी ने महिलाओं से लेकर बुज़ुर्गों तक बुज़ुर्गों से लेकर युवाओं तक हर छेतर हर वर का ध्यान रखा उजुला के माध्यम से हो आयुश्मान के माध्यम से हो हर माध्यम से हर वर का ध्यान डखने का काम हमारे प्रदान मंत्री आदनिय नरेंद्र मोधी जी ने किया जहां एक तरफ सरच से हमारी सीमाओं को सुरक्षित रखा तो अंतरिक्ष के माध्यम से भी कैसे तक्निकी तोर पर हमारा देश आगे बढ़े और सुरक्षित रहे इस बात का ध्यान भी मेरे प्रधान मंत्री आदनिय नरेंद्र मोधी जी ने किया साथियों आज हम लोगों के लिए ये गर्व की बात है कि जिस शेतर में हमारे प्रधान मंत्री आए हैं इसको पहले नकसल प्रभावित कहा जाता था लोग दिन ढ़लने के बाद निकलने में डरते थे पर आज जो शेतर नकसल वात की वज़ा से जाना जाता था वो आज मेरे प्रधान मंत्री की सभाओं की वज़ा से जाना जाता है ये विकास हमारे प्रधान मंत्री जी ने किया है और आज साथियों हम बिहारियों के लिए ये जिम्मेदारी और जादा बढ़ जाती है क्योंकि अब हमारे प्रदेश में डबल इंजन की सरकार है जिस सरकार का केंदर में मजबूती से प्रतिनिदे तो नेतरे तो हमारे प्रदान मंतरी कर रहे हैं तो बिहार में इसी NDA सरकार का मजबूती से नेत्रे तो मेरे मुख्य मंतरी नितीश कुमार जी भी कर रहे हैं और अब दो-दो मजबूत घटक दल हम लोग के साथ और जुड़े हैं आदनिय जीतना माजी जी की हम पाटी और आदनियो पेंदर कुश्वा जी की राष्ट ये लोग मोचा आज पांच दलो का ये मजबूत गड़ बंदन हमारे प्रदान मंतरी जी को विश्वास दिलाता है कि बिहार की 40 की 40 सीटे हम लोग प्रदान मंतरी जी की जोली में देंगे जिसमें से एक सीट हमारे जमूई की भी है आज मेरे प्रदान मंतरी यहाँ पर हम सब का मनोबल बढ़ाने के ले आए हैं आप सब से पुना अगरा है कि प्रधान मंत्री जी का मुख्य मंत्री जी का मा जी जी का उपेंद्र कुश्वार जी का अशिरवाद अरुन भारती जी को मिला है आप सब भी उन्नेस तारीक को हेलीकॉप्टर छाब देखे ना प्रधान मंत्री जी आए अभी हेलीकॉप्टर से हेलीकॉप्टर छाब पर मोहर लगाकर अरुन भारती जी को विजय बनाना है और प्रधान मंत्री जी के यहां पर आने के लिए एक बार फिर से प्रधान मंत्र इंडिये गडबंदन जिन्दाबाश बहुत बहुत है भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हमारे नेता आदर्नीय सम्राठ चौदरी जी को मैं आमंत्रित करती हूं कि इस जनसभा की राली को संबोदित करें बोलिये भारत माता की जय जय स्री राम जय जय स्री राम आज जमुई की पावन धर्ती पर मैं एक मतदाता होने के हैसियत से भी इस देश के और दुनिया के सबसे लोग प्रिये नेता और भारत के देश के प्रधान मंत्री और भारतिये जन्ता पाटी के सबसे बड़े नेता आदनिये नरेंद मोदी जी का जमुई की इस पावन धर्ती पर स्वागत करने का काम करता हूँ आज इस मंच पर विहार के लोग प्रिये मुख मंत्री हम लोगों के गारजयन और विहार के जन्होंने विकास करने का काम किया आदनिये नितिश कुमार जी इस मंच पर उपस्तित लोचपा राम बिलास के रास्तिय अध्यक चिराग पास्वान जी इस मंच पर उपस्तित उपेंद कुस्वाहा जी विजैस सिना जी समानित मंच और मंच के सामने उपस्ति तमाम भाईो बुजुर्गो नौजवान साथियो छोटे छोटे बच्चो माताइं बहनो आज देश के यससवी परधान मंत्री जी आपके बीच में आये साथियो और बिहार में चुनाओ की सुरुवात किया है इनोंने आज लेकिन आपको ये बताना चाहता हूं कि अजादी के 75 वर्सों में ये पहले परधान मंत्री नरंद मोदी जी है जिनोंने जो संकल्प लिया 2014 में 2019 में उसका 99% काम पूरा करने वाले कोई परधान मंत्री है तो उनका नाम है नरंद मोदी और नरंद मोली ही ऐसे विक्ति हैं जिन्नोंने देश की रक्षा किया देश का महां सम्मान बढ़ाने का काम किया और गरीबों का कल्यान करने का काम किया आज गरीबों को 5 किलो अनाज भी देने का काम कर रहे है और बिहार में नितीष कुमार्जी जब से डवल इंजिन की सरकार बनी सातियों देश में जिस तरहा गारंटी थी पाँच किलो अनाज सभी गरीबों को मिलेगा उसी तरह बिहार में भी आदर्णिय परधान मंत्री जी के नित्रित में नितीष कुमार जी के नित्रित में पांच लाग तक का इलाज भी मुप्त इलाज उन सभी सातियों को देने का काम किया जाएगा इसलिए गरीबों के कल्यान की चिंता करने वाले परधानमंतरी है और लगातार ये जो गारंटी सब्द आया है अदने परधानमंतरी जी का देश में बरस्टाचारी लगातार चिंतित रहते हैं जब भी नर्यंद मोदी जी की सरकार बनने का आहट होता है तब तब बरस्टाचारी सचेत होते हैं और सब लोग एक होने का प्रयास करते हैं जुसको जेल जाना ही पड़ेगा उसी तरह आज बिहार में जब डबल इंजन की सरकार आपके असिरवास से बना प्रदान मन्तरी जी तो बिहार में भी अब कानून के राज को और ताकत देने का काम किया गया और अपरादी जो बालू माफिया, सराम माफिया और जमीन माफिया है उनको भी ताई किया गया है या तो जेल के अंदर रहना पड़ेगा नहीं तो बिहार छोड़कर उसको भागना पड़ेगा इसलिए आज जमूई की पावन धर्ती परादनिय परधान मंत्री जी को जरूर अस्वस्त करना चाहता हूँ कि पूरा बिहार NDA आपके साथ कड़ा है और पिछली बार एक सीट हम लोगों से छूट गिया था हम लोग 40 की 40 सीट देकर आपको फिर से परधान मंत्री बनाने का सपना पूरा करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद अब मैं जमूई वासियों की ओर से दोनों हाथ जोड़कर परमादर्निय मुक्य मंत्री बिहार का कुशल ने तृत्व कर रहे आदर्निय नितीश कुमार जी को इस सभा को संबोधित करने के लिए आमंत्रित करती हूँ नितीश कुमार जिन्दाबाद आदर्निय विल्हान मंत्री स्री नरंदर मोदी जी बिहार के माननिय उपख्य मंत्री स्री समराठ चौधरी जी और स्री विजे कुमार सिनहा जी लोजपा राम बिलास के रास्तिय अध्यक स्री चिराग पास्वान जी रास्तिय लोक मोर्चा के रास्तिय अध्यक स्री उपवेंदर कुस्वाह जी बिहार सरकार के मानिय मंत्री गन स्री विजे कुमार चौधरी जी स्री मंगल पांडे जी सुमीत कुमार सिंग जी एंडिये के उमिद्वार स्री अरुन भारती जी एंडिये के सभी दलों के दिला ध्यक्ष सभी मानिय सांसत गन सभी विधायक गन एंडिये के सभी नेता गन प्रिंट उम इलेक्ट्रोनिक मीडिया के पत्रकार मित्रों च्छायकार बंधूं और इस कारिक्रम में उपस्तित भारी संख्या में उपस्तित बहनों इवं भाईयों आज मैं आदर्निये प्रधान मंत्री जी का आदर्निये नरेंद्र मोदी जी का अभिनंदन करता हूँ उन्होंने चुनाव के सिलसिले में और यहां पधारे हैं सबसे पहले और सब लोग इस बात की चर्चा कर रहे थे तो यहां सबसे पहले आप पधारे हैं आपका बहुत बहुत अभिनंजन है आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपने जो कुछ भी काम किया तो इतना ज़्यादा काम किया है एक चीज तो हम हर दिन कहेंगे जन्नायक करपुरी ठाकुर जी को जो आपने भारत रत्म दे दिया जो हम लोग मांग करते रहे आपने इसको दे दिया इसके लिए मैं आपका विडंदन करता हूँ और ये कोई भूलेगा नहीं कि जो उन्होंने काम किया और उनको आपने भारत रत्म दे दिया अब जानते हैं हम लोग तो शुरू से बिहार में जो काम 2005 से शुरू किया हम लोग तो मिलके न कर रहे हैं आप कितना बढ़ियां से काम किये याद करना लिजिए कितना तेजी से काम किया अब आप समझ लिजिए कि जब पहले था पांच में जब हम लोग लास्क में आये मतलब छो से सोचिए उसके पहले साम में कोई घर से बाहर निकल पाता था आज अपने को बड़ा-बड़ा भारी-भारी बात करेगा 15 साल तक उनलों को मौका मिला अब यहार में क्या हुआ कुछ नहीं हुआ और उसका जब हम लोगों को मौका मिला तो हम लोगों ने क्या-क्या काम कर दिया आप सोच लिए कोई भार से बाहर नहीं निकलता था अब कितना देर तक लोग लड़का हो लड़की हो सब निकलते हैं अब कैसा हो गया तो याद करिएगा कि जितना काम पहले कुछ नहीं था और पांच के बाद हमीं लोगों ने काम किया इसलिए याद रखिएगा जो काम आज तक नहीं किया आप वो तो जूट-पूट के बीच में हम एक बार साथ कर लिये थे पाद जूट-पूट के अपना बात करता है जो काम हमीं लोगों का है हमीं लोगों का किया हुआ तो उसके बाद तो हम देखें गड़बड करता है तब फिर छोड़ दिये आप सब दिन के लिए फिर हम लोग साथ हो गएं आप कभी इधर उधर नहीं होने वाले तो जो काम किया है पास से लेकर कि आगे तक और केंदर सरकार में दस साल से हैं आधर निये प्रहान मंत्री जी आप कितना ज्यादा कर रहे हैं आप यहार के लिए भी कितना काम करवा दिये आप सोच लिजिए सड़क का काम पूल का काम कितना सब काम किया जा रहा है केंदर सरकार की तरफ से तो इस सोच लिजिए कि हम लोग राज्य सरकार में काम करते हैं और के अंदर सरकार काम करता है और हर जगा के लिए काम करते हैं अब सामने ही नहीं नहीं देख रहे हैं जी कैसा पूल है यह पहले था अब आप लोग पीछे ही नहीं सामने देखिए इक पर रहा एक एक शीद देख भीजिए कि सब काम हम लोग किये हुए हैं कि सब तरह का आप कितना ज्यादा होता था आप याज तक जो करते रहते हैं आप पहले जब था पांस तक तहिंद्र Q मुस्लिम ज़गड़ा होताथा अब जब हम लोग आगय सबraorous को जब भृदिए घरिया फिर जगड़ा शुरू करा देगा इसलिए याद करिए हम लोग तो समाद में सब्सक्राइब के उत्थान के लिए काम किये भूलिएगा मत सब तरह से काम किया पहले ना बच्चा पढ़ता था ना बच्ची तो छोड़ दीजिए आप कितना पढ़ाई शुरू हो गया हर तरह से काम किया गया आप पहले स्वास्ती कोई वेवस्ता थी जी कितना होता था इतना कम और हम लोगों ने जब सुरू किया तो कितने बड़े पैमाने से सरकार की तरफ से सब काम कर दिया गया तो इस सारा का सारा काम सब तरह से हम लोगों ने पूरा का पूरा किया है तो इसलिए तो हर तरह से तो हम लोग सुरू से ही पांच में आए तो पहला साल दस त तक उसके आगे लगातार हम लोग कर रहे हैं ये काम आप फिर जड़ा देख लीजिए दो हजार पंद्रह में जो हम लोग ने साथ निस्टे किया अब उसके अंतरगत कितना कितना बढ़ात हुआ हर घर नल का जल हर घर पक्की गली नाली सौचाल है और ये भी कर दिया कि जो है उट्टोलों से ग्रामिंग्शतरों में जोडने का भी काम किया है और 2020 में साथ अवस्त स्वा आघ की नोकरी होगी अब सोच लेजिए चार हो गया है एक और तुरत होने वाला है तीन का प्रोसेस कल रहा है तो इस तरह से हम लोग नौकरी और लोगों को रोजगार भी दे रहे हैं दस लाख रोजगार की बात थी आज भी बड़ी संक्या में लोगों को रोजगार मिल गया तो हम लोग तो एक एक काम कर रहे हैं और हम लोग तो सुरू से ही नयाय के साथ विकास के सिध्धान पर काम कर रहे हैं आप कितना ज्यादा उत्थान हो गय अब भारी संक्या में लड़कियां भी हैं, महिलाएं भी हैं, आप कितना हम लोग काम कर दिये, जब पहली बार मौका मिला, जब चुनाव हुआ, तो सबसे पहले बिहार में हम लोगों ने महिलाओं को 50% पंचायतों में और 7 में नगर निकावे में भी कर दिया, तक कितनी और जो हम लोग स्वाइंग साहता समूह, हम जब केंदर में थे, आउस समय बाहर जाके देखते थे, कि स्वाइंग साहता समूह में और महिलाएं हाबिहार में बहुत कम थी, तो जब हम लोग जैसे ही आए, छो में ही हमने का ले करके शुरू करा दिया, और अब उसका नाम ले दिया देश भर में आज जीविका, मतलब बिहार में जीविका, आदेश में आज जीविका, यही से काम शुरू कराया, और आपको मालूम है, तस लाख एक्क्यावन हजार स्वेंग साहता समूह हो गया है, और एक करोड एक्तिस लाख से जादा महिलाएं जीविका दीद कि आपस में प्रेम और भाईचारे का कायम रखिएगा, और हम लोग सब दिन हैं, और 400 सीट, यह सीट भी आपूरे बिहार के लोगों को कहेंगे, सब सीट जीतवाईए, आइस बार आदर निये, प्रधान मंत्री जीए, फिर से प्रधान मंत्री होंगे, लेकिन अब हम से भी जादा जीतेंगे, तो उतना जादा हो करके और खूब काम होगा, तो यही हम कहना चाहते हैं, तो इसलिए, अब सब कुछ बात हो गया, तो एक एक तरह से काम, हर तरह से, आप कितना जादा, चारो तरफ केंदर की तरह से, सड़क और पूल का निर्मान, कई मेडिकल क वाले इसका निर्मान हो रहा है, तो कई तरह से काम हो रहा है, और सब के लिए हम आपको, आपका नमन करते हैं, और इसके बाद, जो भी काम आप करते रहेंगे, करते रहेगा, हम लोग भी मिल करके, यहां की सेवा करते रहेंगे, और आप जरूर, चार सो से भी ज़्यादा वोट से जित करके आप इस बार और बड़े पैमाने पर सब कुछ होईएगा यही हम कहना चाहते है तो आप लोगे सुमिदवार को जिताईएगा न जी हाथ उठा के बताबा है हाथ उठा के बोला कि जिताएंगे चलिए आई बीच बारा का यहाँ पर दोगा तो लहाँ उठ बहुत बहुत धन्डवाद आपको नितीश कुमार जिन्दाबाद मेरी विनम आग रहा है कि सातियों शांती बनाए रखिये कुछ शंड में आप जिनका बड़े दिनों से इंतजार कर रहे थे वो आपके बीच में आएंगे अयम निज़ परोवेती गणनाय लगू चेत सम उद्दार चरिता नाम तू वसुदेव कुटंबकम की भावना को केवल भारती नहीं बलकी पूरे विश्व में परिभाशित करने वाले विकाशील पूरुष आदर्निय प्रदान सेवक आदर्निय प्रदान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी को अपने उद्भोधन के लिए साधरा मंतरित करती हूँ नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद मोदी दी को जैश्री राम भारत माता की भारत माता की गिधोर दुर्गामाई बाबा दनेश्वर नात के इपवित्र भूमी के नमन करहिये भगवान महवीर के इज्ञान भूमी पर अपने सब के अभिनंदन करहिये मन पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संख्या में हमें आशिरवाद देने आये हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों कि मैं इस तरफ देख रहा हूं कि पूरा हुजूम का हुजूम अभी आ रहा है अब जरा मैं आपको सवाल पूछना चाहता हूं ये चुनाव सभा है कि विजे सभा है आपने कमाल करके रख दिया आज आज जमुई की इस खुपसुरत धर्ती पर उम्रा ये जन सहलाब बता रहा है जनता का मूड क्या है जुमई से बीजे पी और एंडिये के पक्ष्मे उठी ये हुंकार बिहार के साथ ही पूरे देश में गुंज रही है जमुई, नवादा, मुंगेर, बांका के साथ साथ बिहार की सारी चालिस सिटें एंडिये के खाते में देने का आप बिहार वास्यों का निर्धार मैं इस निर्धार को नमन करता हूँ और इसलिए पूरा बिहार कह रहा है फिर एक बार साथियों मैं जब भी आपके बीच आया हूँ आपने मुझे भरपूर प्यार दिया है अपना पन दिया है लेकिन आज इस मंच से एक कमी हम सब को महसूस हो रही है हमारे लिए ये पहला ऐसा चुनाव है जब बिहार के बेटे दलीतों वंचितों के प्रिय और मेरे परम मित्र पज्म विभूशन से सम्मानित राम विलाज पास्वान जी हमारे बीच नहीं है मुझे संतोस है कि राम विलाज जी के विचार को मेरा छोटा भाई भाई चिराग पास्वान पूरी गंबीरता से आगे बढ़ा रहे हैं 19 अप्रिल को आप एंडिये को जो समर्थन देंगे आप भाई अरून भारती जी को जो एक-एक वोट देंगे वो राम विलाज जी के संकल पॉंको मजबूती देगा साथियों बिहार की धर्ती पुरे देश को दिशा दिखाने वाली रही है बिहार की इस धर्ती ने आजादी की लड़ाई में और स्वतंत्र भारत की नीव मजबूत करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है लेकिन दुर्भाग्य से बिहार के सामर्थ के साथ आजादी के बाद पांच-छव पीडियों के साथ यहां न्याय नहीं हो पाया बिहार को एंडिये गत्वद्दन बहुती परिश्रम से एक बड़े दल दल से बहार निकाल कर लाया है हमारे नितिस बाबू की इसमें बहुत बड़ी भूमी का रही है अब समय आ गया है कि बिहार और तेज गती से विकास करें इसलिए 2024 का चुनाव बिहार और भारत के भविश के लिए बहुत निरनायक है ये चुनाव विक्सीत बिहार के सपनों को पूरा करने का चुनाव है ये चुनाव विक्सीत भारत के संकल्प को मजबुत करने का चुनाव है आज एक और कॉंग्रेस और आरजेडी जैसी पार्टिया हैं जिन्होंने अपनी सरकार के समय पूरी दुनिया में देश का नाम खराब किया था दूसरी और बीजेपी और एंडिये हैं जिसका एक ही लक्ष है विक्सीत भारत का अन्विरमान खुशहाल बिहार का अन्विरमान आप याद करिए दस साल पहले दुनिया में भारत को लेकर क्या राय होती थी कॉंग्रेस के राज में भारत को कमजोर और गरीब देश माना जाता था छोटे छोटे देश आज जो आटे के लिए तरस रहे हैं उनके आतंकी हम पर हमला करके चले जाते थे और तब की कॉंग्रेस दूसरे देशों के पास शिकायत लेकर जाती थी मोदी ने कहा ऐसे नहीं चलेगा भारत वही महान पाटली पुत्र और मगद वाला भारत है भारत वही चंद्र गुप्त मौर्य वाला भारत है आज का भारत गर में गुश कर मारता है आज का भारत दुनिया को दिशा दिखाता है अब दुनिया देख रही है कि केवल दस वर्षव में भारत की साख और भारत की हैसियत आज कैसे बड़ी है आज भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बन चुका है चंद्रमा के जिस कौने पर कोई नहीं पहुचा था वहां हमारा चंद्रयान हमारा तिरंगा पहुचा है भारत जब जी ट्वेंटी की मिटिंग करता है तो उसकी चर्चा भी पूरे विश्व में होती है ये किस ने किया? ये किस ने किया? ये किस ने किया? जी नहीं आपका जबाब गलत है ये मोदिले नहीं ये आपने किया है आपके एक वोट ने किया है आपके वोट की वो ताकत थी जिसके कारण ये सब संबव हुआ है और इसलिए इस सफलता के हकदार अगर कोई है तो आप मेरे प्यारे देशवासी है साथियों आज देश कैसे बदल रहा है बिहार खुद इसका साक्षी है और बिहार कैसे बदल रहा है इसका उदारां जमुई में भी देख सकते हैं आप याद करिए हमारा ये जमुई आर जेडी और कॉंग्रेस के काले दौर में यहां क्या हालत होते थे जमुई की पहचान कैसी बना जी थी लोगों ने जमुई आर जीडी के जंगल राज का कितना बड़ा भुक्त भोगी होता था जमुई की पहचान नकसलवात से होती थी सरकार की योजनाएं यहां पहुंचने ही नहीं दी जाती थी नकसली यहां सडके नहीं बनने देते थे इसका नुक्षान यहां के गरीब मजदूर और किसान को होता था लेकिन आज वही जमुई विकास के हाइवे पर तेज रप्तार पकड़ रहा है नकसलवात दम तोड़ चुका है जो लोग नकसलवात के रास्ते पर भटक गए थे उन्हें हमारी सरकार ने मुख्य धारा से जोड़ा है उनके परिवारों को पुरा सयोग दिया है अब इस इलाके से एक्स्प्रेस वे निकलेगा मेडिकल कॉलेज भी खुल गया है अब जमुई के एक और देवगर से हवाई जहाज की सेवाय सुरू हो गई है तो दूसरी और गया एरपोर्ट के विस्तार की तैयारी भी चल दही है इस इलाके में इतनी प्राक्रूतिक सुन्दरता है हमारा प्रयास है कि देवगर और गया जी आने वाले लोग यहां भी आकर के जाएं पूरे बिहार में रोड इंफ्रासेक्टर के लिए हमारी सरकार करीब एक लाग करोड रुपे खर्च कर रही है इन सारे प्रयासों से यहां रोजगार और स्वरोजगार इसके अनेक आउसर बन रहे हैं भाई जो और भेनों आपको एक बात और कभी भी भूलने नहीं है हमेशा हमेशा याद रख लिए याद रखिए और कोई भी गरीम मा का बेटा इसको भूल नहीं सकता है कोई भी किसान का बेटा भूल नहीं सकता है कोई भी आशा अपेक्षा कर लेकर के जीने वाला नवजवान महनत करके आगे आया हुआ नवजवान उस बात को कभी भूल नहीं सकता है याद किजिए रेलवे में भर्ती के नाम पर जो लोग गरीब युवाओं से जमीन लिखवा लें वो बिहार के युवाओं का कभी भला नहीं कर सकते रेल मंत्री हमारे नितिस बाबू भी थे आज तक कोई शिकायत नहीं आई नितिस बाबू के खिलाब और इन लोगों ने गरीबों की जमीन छेल ली गमंडिया गड़वंदन वालों के समय में केवल खस्ता हाले त्रेने चलती थी लेकिन अब पूरे देश की तरह ही बिहार के लोग भी बंदे भारत ट्रेन में सफर कर रहे हैं और जल्द ही ये ट्रेडें देश के हर रूट पर दोड़ती नजर आएगी जमुई के पुराने रेल्वे स्टेशन की जो आहलत है वो तो आप बली भाती जानते हैं अब जमुई का रेल्वे स्टेशन भी आधोनिक बन रहा है कुछ महिने पहले जब नए रेल्वे स्टेशन की तस्वीर दिखाई गई थी तो सब जगह उसकी चर्चा हुई थी वो दिन दूर नहीं जब बिहार के बड़े रेल्वे स्टेशन भी एरपोर्ट की तरह सुवीधा युक्त होंगे साथियों अभी नितिज बाबु बता रहे थे कितने सारे काम हुए हमारे समराज जी बता रहे थे कितने सारे काम हुए और मैं भी इतने सारे काम बता सकता हूँ शायद रात भर मिटिंग चलानी पड़े लेकिन उसके बावजुद भी भाई यो भेनों ये मोदी है मोदी की कुछ सोची अलग है ये इतने सारे कामों की सुची बताई जाती है न ये दस साल में जो हुआ वो तो सिर्फ ट्रेलर है ट्रेलर अभी तो बहुत कुछ करना है अभी तो हमें देश को बिहार को बहुत आगे लेकर के जाना है आप मेरे साथ सहमत है सहमत है और आगे जाना है न बहुत आगे बढ़ना है न बिहार को भी बढ़ा न हिंदुस्तान को भी बढ़ाना है न शाथियों ये मोदी गरीबी के ताप को सहकर यहां पहुचा है इसलिए हर गरीब के सपने का महत्वा मोदी भली भाती जानता है उसको जीने का प्रयास करता है और इसलिए बिहार के मेरे नौजवान बिहार के मेरी माताएं बैने बिहार के हर बुजूर्ग मेरे शब्द लिख करके रखिये और ये मोदी की गारंटी है आपका सपना आपका सपना ही मेरा संकल्प है इसलिए केंद्र सरकार ने गरीब कल्यान को सर्वोच्च प्रात्विक्ता दिये केंद्र सरकार के प्रयास से यहां बिहार में गरीबों को 37 लाग पक्के घर मिले हैं आज बिहार के करीब नव करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन मिल रहा है और मोदी की गारंटी है अगले पांच साल भी मिलता रहेगा बिहार में 84 लाग से जादा आविश्मान काड भी बने है इसलिए ही मैं कहता हूँ जब नियत सही जब नियत सही तो नतीजे सही साथियों बीजेपी सरकार इनसानों की सेवा तो कर ही रहा है हमने पशुधन की भी उतनी ही रक्षा करने का तै किया किहिंद्र सरकार ने बिहार के करीब दो करोड पशुओं को खुर पका मुपका जैसी बिमारियों से बताने के लिए मुप्त में टीका करन का अभियान चलाया है आपको कोविड के समय मुप्त में जो मोदी ने टीका दिया वो तो याद है मोदी पशुओं को भी टीका मुप्त में लगा रहा है पहले गरीबों का जो पैसा बीच में ही लूट लिया जाता था अब वो सीधे आपके खाते में पहुंच रहा है आज बिहार के पच्चासी लाज से जादा किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी का लाब मिल रहा है यहाँ जमूई में ही किसानों को इस योजना के तहर आठ सो पचास करोड रुपिय से अधिक सीधे उनके बैंक खाते में पहुंचे है आप मुझे बताईए साथ यो एक गमन्डिया गडबंदन वालों की सरकार होती तो आपके बैंक खाते में सीधे पैसे भेजने वाली व्यवस्ता बनती क्या हो सकता क्या RJD कॉंग्रेस आपके हक के सारे पैसे भी लूट लेते और आपसे साइन भी करा लेते कि आप ऐसा मिल गया है साथियों आज देश के सारे प्रस्टाचारी जो हमेशा एक दूसरे से लड़ते थे एक दूसरे पर प्रस्टाचार के आरोब लगाते थे एक दूसरे को जेल में बंद करने की मांग कर रहे थे अब वो सब मिलकर मोदी आया ब्रस्टाचारी कान खोल करके सुन ले ये मोदी नहीं आया एक सो चालीस करोर देश वाजियों का ब्रस्टाचारी के पती गुश्टा निकल करके आया है और इसलिए ये मोदी के खिलाब अनाप छनाप पतानी क्या क्या बोलते है साथियों मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ मोदी कहता है ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे पताईए ब्रस्टाचार हटना चाहिए ग नहीं हटना चाहिए इस देश से ब्रस्टाचार जाना चाहिए के नहीं जाना चाहिए हर स्तर पर से ब्रस्टाचार जाना चाहिए जिन्होंने लूटा है उन्होंने लोटाना पड़ेगा अगर नहीं पड़ेगा साथियों ये कौन लोग है जो ब्रस्टाचार के खिलाब इतने बड़ाई लड़ाई का दिरोत कर रहे हैं आप देखिए एक तरफ NDA सरकार है जो नए उद्योग लगाने की बात करती है दूसरी वार ये लोग है जिन की पहचान अपहरन उद्योग की रही है एक तरफ NDA सरकार है जो सोलर पावर और LED लाइट की बात करती है दूसरी वारे गमंड या गटबंदन वारे लोग बिहार को लालतेन यूग में रखना चाहते हैं हम नतीश जी के सहयोग से बिहार में हाईवे वर एक्सप्रेस वे बना रहे हैं जब प्यार जेडी ने बिहार को गड़्यों और खाई में धकेल दिया था एंडिये सरकार गरीबों की उनकी जमीन का प्रॉपर्टी कार दे रही है जब प्यार जेडी के लोग गरीबों की जमीनों पर कब्जा करते हैं हम महिलाओं को सुरच्छा की गारंटी देते हैं बेटियों को नए आउसर देते हैं जब प्यार जेडी के लोग जंगल राज में बेटियों को सड़कों से उठा लिया जाता था साथ्यों हमारी सरकार में राम मंदिर का पान्चो वर्थ पुराना सपना पूरा हुआ जबकि यही आरजेडी कॉंग्रेस ने राम मंदिर ना मने इसके लिए पूरी ताकत लगा दीजिए आज भी यह लोग राम मंदिर का उपहास उडाते हैं अपमान करते हैं साथ्यों कॉंग्रेस हो या आरजेडी इन्होंने हर मोके पर बिहार और बिहारी गवरव का अपमान किया है यही कॉंग्रेस और आरजेडी की जिसने करपुरी ठाकूर का अपमान किया था अभी कुछी समय पहले हमारी सरकार ने बिहार के गवरव करपुरी ठाकूर को भारत रत्न दिया तब भी इन लोगों ने उसका विरोध किया इनी लोगों ने रामनाथ कोविजी को राश्पती बनाने का विरोध किया कॉंग्रेस वरार जेडी ने आदिवासी महला द्रवपदी मुर्मुई जी को राश्पती का चुनाव हराने के लिए पूरी ताकर लगा दे थी 19 अपरिल को आपको इन गरीब विरोधी लोगों को अपने वोट से हराना है चुन चुन करके इनको साफ करना है करेंगे गर गर जाएंगे लोगों को समझाएंगे आपको मेरा एक और काम करना है गर गर जाकर लोगों को बताएं मोदी जी आये थे मोदी जी ने अपना प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुचा देंगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचेगा यह आपकी गारंटी तो मेरी गारंटी है विकास की मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बाद बाद धनिवाग नरेंडर मोदी जिन्दाबाद बारत माता की बारत माता की ने नर्मादी जिन्दाबाद